The master Prakash classes YouTube channel आप सभी लोगों का स्वागत करता है। उत्तर प्रदेश में यूपी ट्रिपल एस सी की प्रारंभिक परीक्षा पैट की तैयारी करने वाले सभी अभ्यर्थी तैयार हो जाइए। आज का अपना प्रैक्टिस सेट देने के लिए आप सभी लोगों के परीक्षा का एडमिट कार्ड आ चुका है, तो आप सभी लोग अपना एडमिट कार्ड भी डाउनलोड कर लीजिए और देखिए आपका सेंटर कहाँ पर गया है। तो चलिए हम लोग फटाफट अपने प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करते हैं और देखते हैं किस में कितना है दम। तो हमारे इस प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न है उसमें लिखा है, किस मुगल सेना नायक के साथ शिवाजी ने पुरंदर की संधि जो कि 1665 में हुई थी इस पर हस्ताक्षर किए थे। तो पुरंदर की संधि शिवाजी के साथ किसने किया था, विकल्प आपको पढ़ना है और विकल्प पढ़ने के बाद फटाफट आपको आंसर बताते चलना है। तो पहले प्रश्न का आंसर विकल्प ए जयसिंह हमारा सही रहेगा। दूसरे नंबर पे आगे पढ़ते हैं, निम्नलिखित युग्म में से कौन सही सुमेलित नहीं है, यानी कौन सा युग्म गलत है, ये आपको दूसरे नंबर के प्रश्न में बताना है। विकल्प को ध्यान से देख लीजिए, एक तरफ जगह के नाम लिखे गए हैं, एक तरफ उनसे संबंधित स्थान लिखे गए हैं, तो कौन किस लिए फेमस है इसको बताइए। दूसरे नंबर के प्रश्न में विकल्प ए अजमेर के बारे में लिखा गया है कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद, ये आपका पूरी तरीके से गलत है, यानी कि विकल्प दो आपका सही रहेगा। चलिए अपने तीसरे नंबर के प्रश्न में बढ़ते हैं। तीसरे नंबर का प्रश्न हमें जोड़ा मिलाना है, तो पहले हम लोग जोड़ा मिला लेते हैं, बाद में हम लोग उसके आगे विकल्प को देखेंगे। तो एक तरफ किताबों के नाम है, एक तरफ उनके राइटर लिखे गए हैं। अष्टाध्यायी को किसने लिखा है? अष्टाध्यायी को भैया लिखा है ये चार नंबर पे जो पाणिनि है इन्होंने लिखा है। महाभाष्य किसने लिखा है? पतंजलि ने लिखा है। निरुक्त किसने लिखा है? निरुक्त नंबर एक यास्क ने लिखा है। और वार्तिक किसने लिखा है? ये कात्यायन ने लिखा है। इस प्रकार अब आप अगर विकल्प को देखेंगे तो आपका जो विकल्प चौथे नंबर, सॉरी तीसरे नंबर के प्रश्न के लिए जो विकल्प ए है वो आपका बिल्कुल सही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने चौथे नंबर के प्रश्न पर। निम्नलिखित मौर्य शासक बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। तो ये मौर्य शासकों के नाम हैं, इसमें से कौन बौद्ध धर्म के अनुयायी थे ये आपको बताना है। तो चौथे प्रश्न के लिए आपका विकल्प डी सही रहेगा। दूसरे और चौथे यानी कि अशोक और दशरथ बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। आगे बढ़ते हैं पांचवें नंबर पर, शतपथ ब्राह्मण किससे संबंधित है? तो शतपथ ब्राह्मण का संबंध किससे है फटाफट बताइए। इसका संबंध यजुर्वेद से है, विकल्प बी सही रहेगा। छः नंबर पर चलते हैं, सिविल, सिविल सेवा के लिए प्रतिस्पर्धी परीक्षा की व्यवस्था सिद्धांत रूप में निम्नांकित वर्ष में स्वीकार की गई। तो कुल मिला के आपको बताना है कि सिविल सेवा की जो परीक्षा है उसकी स्टार्ट, उसको कब से स्टार्ट किया गया था।
तो छठवें प्रश्न के लिए आपका विकल्प बी अठारह सौ तिरपन बिल्कुल सही रहेगा। सातवें नंबर पर चलते हैं। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान अरुणा आसफ अली एक भूमिगत गतिविधि प्रमुख आयोजक थी। तो कहने का मतलब यह है कि अरुणा आसिफ अली किस आंदोलन से जुड़ी थी, यही आपको बताना है। तो सातवें नंबर में आपका विकल्प सी भारत छोड़ो आंदोलन बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं आठवें नंबर पर। सुभाष चंद्र बोस ने स्वतंत्र भारत की सरकार का उद्घाटन कहाँ पर किया था? तो आठवें नंबर के प्रश्न के लिए आपका पहला विकल्प सिंगापुर बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं अपने नौवें नंबर के प्रश्न पर और एक मिनट का समय दीजिए इसे एडजस्ट करने के लिए। ठीक, अब हम लोग आगे स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सही है? तो यहाँ पर क्या दिया गया है, यहाँ पर आ, हमारे क्रांतिकारियों के नाम दिए गए हैं, उनसे संबंधित घटना का नाम दिया गया है। इसमें से कौन सा जोड़ा सही है वही आपको बताना है। तो नौवें प्रश्न में विकल्प बी सूर्यसेन चटगांव केस से संबंधित है, यही हमारा सही है, बाकी सब गलत हैं। आगे बढ़ते हैं अपने दसवें नंबर के प्रश्न पर। तो दस, एक मिनट, एक मिनट का समय दीजिए, कभी-कभी चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं। दसवें नंबर में लिखा है भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता का प्रणेता है। तो भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता का प्रणेता किसे माना जाता है, ये आपको बताना है। दसवें नंबर में विकल्प बी चार्ल्स मेटकॉफ बिल्कुल सही है। ग्यारह नंबर हम लोग बढ़ते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए के दक्षिणी कैलिफोर्निया में मृत घाटी है, और मृत घाटी किसका उदाहरण है यही आपको बताना है। तो ग्यारहवें नंबर में विकल्प डी रिफ्ट घाटी बिल्कुल सही है। बारह नंबर पर चलते हैं। फ्रांस तथा स्पेन के बीच सीमा बनाने वाला जो पर्वत है उसका क्या नाम है? तो फ्रांस और स्पेन के बीच में जो सीमा रेखा का निर्धारण करता है वो पेरिनीज पर्वत करता है। तेरह नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित देशों में से किसके पास विश्व का सर्वाधिक बॉक्साइट का संचित भंडार है? विश्व में बॉक्साइट कहाँ पाया जाता है? विकल्प डी ऑस्ट्रेलिया बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है? तो बद्रीनाथ किस नदी के किनारे है? विकल्प ए अलकनंदा बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं पंद्रह नंबर पर। उरुग्वे दौर किससे संबंधित है? तो उरुग्वे दौर ये एक प्रकार की घटना है, ये किससे संबंधित है? तो पंद्रह नंबर का प्रश्न विकल्प ए डब्ल्यू टी ओ बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं सोलह नंबर पर। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किस राज्य में जनसंख्या में कमी आई है? जो जनसंख्या में कमी किस राज्य में आई है? सोलह नंबर के लिए आपका विकल्प ए नागालैंड बिल्कुल सही है। सत्रह नंबर पर चलते हैं। निम्न में से कौन मध्याह्न भोजन योजना को प्रारंभ और व्यवस्थित नहीं करता है?
तो मध्याह्न भोजन योजना से कौन जुड़ा नहीं है? विकल्प डी ठेकेदार इसके लिए सही रहेगा। अट्ठारह नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक रबी की फसल है? इन चार विकल्पों में रबी की फसल कौन है? इसके लिए आपका विकल्प डी सरसों बिल्कुल सही है। उन्नीस नंबर पर चलते हैं। भारतीय रुपये का बाह्य मूल्य हाल ही में अवमूल्यन किया गया था। तो भारतीय रुपये का पिछली बार अवमूल्यन कब किया गया था ये आपको बताना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके अर्थशास्त्र का। तो 19 नंबर के लिए हमारा जो आंसर होगा वो जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे होगा, विकल्प ए। 20 नंबर पे बढ़ते हैं। आयात एवं निर्यात पर लगाए जाने वाले कर को किस नाम से जाना जाता है? तो जो आयात और निर्यात पर टैक्स लगाते हैं उसे क्या कहते हैं? विकल्प सी, उसका नाम है सीमा कर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इक्कीस नंबर से जो हमारा पीडीएफ है थोड़ा सा इसका सही नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग समझ लीजिएगा। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची के अनुसार पंचायत के क्षेत्राधिकार को कुल कितने विषयों में रखा गया है? तो पंचायत के क्षेत्राधिकार में टोटल कितने विषय हैं? 21 नंबर का विकल्प सी आपका सही रहेगा, 29। 22 नंबर पर चलते हैं। भारतीय संविधान तदर्थ न्यायाधीशों की नियुक्ति की व्यवस्था करता है, ये किसके अनुसार होता है? तदर्थ न्यायाधीशों की जो नियुक्ति की जाती है वो किसके अनुसार होती है? बाईसवें नंबर में विकल्प ए सर्वोच्च न्यायालय में की जाती है। ठीक है, तेईस नंबर पर चलते हैं। केंद्र राज्य संबंध पर डॉक्टर पी बी राजमन्नार समिति गठित की गई थी। तो पी बी राजमन्नार समिति का गठन किस राज्य ने किया था? तेईस नंबर में विकल्प सी तमिलनाडु बिल्कुल सही है। चौबीस नंबर पे आगे बढ़ते हैं। समान कार्य के लिए समान वेतन, ये बहुत ही आ, सभी लोगों की डिमांड होती है कि समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाए। ये भारतीय संविधान में कहाँ पर है? भारतीय संविधान में ये चीज़ कहाँ पर लिखी गई है? तो सबको पता होना चाहिए। ये जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हम लोग पढ़ते हैं उसी में ये चीज़ लिखा गया है, यानी कि विकल्प बी हमारा सही रहेगा। पच्चीस नंबर पर चलते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत की विदेश नीति से संबंधित है? तो विदेश नीति से कौन सा आर्टिकल संबंधित है? पच्चीस नंबर में आपका विकल्प डी आर्टिकल 51 बिल्कुल सही है। आगे हम लोग पांच प्रश्न विज्ञान के देखने वाले हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बर्ड फ्लू का विषाणु है? तो बर्ड फ्लू का जो विषाणु होता है उसका क्या नाम होता है? छब्बीस नंबर में विकल्प डी एच फाइव एन वन हमारा सही रहेगा। ट्वेंटी सेवन नंबर पर चलते हैं। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए सबसे आवश्यक जो खनिज होता है उसका क्या नाम है?
तो हृदय की धड़कन के लिए जो सबसे उपयोगी खनिज होता है वो आपका विकल्प सी पोटेशियम होता है। आगे बढ़ते हैं 28 नंबर पर। निम्नलिखित में से मुख्यतः किसके लिए सीटेन संख्या गुणवत्ता प्राचल के रूप में प्रयुक्त की जाती है? तो सीटेन संख्या किसके लिए प्रयोग में लाया जाता है? विकल्प सी डीजल के लिए प्रयोग में लाया जाता है। 29 नंबर पर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो कृत्रिम वर्षा किससे होती है? 29 नंबर में विकल्प ए सिल्वर आयोडाइड आपका बिल्कुल सही रहेगा। 30 नंबर पर चलते हैं। रेडियो तरंगों के विक्षेपण के लिए वायुमंडल के निम्नलिखित स्तरों में से कौन सा स्तर उत्तरदायी होता है? तो 30 नंबर में कुल मिला के आपको बताना है कि रेडियो तरंगें कहाँ पर पाई जाती हैं। आसान प्रश्न है, सबको पता है रेडियो जो तरंगें होती हैं वो आयन मंडल में पाई जाती हैं, इसको हम लोग आयनोस्फीयर भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे जो आपके 31 नंबर के प्रश्न हैं ये गणित के प्रश्न हैं। गणित के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करते हैं, तो इसलिए हम लोग अपने हिंदी के प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं और 36 नंबर से आगे बढ़ते हैं। एक मिनट का समय दीजिए, इसको थोड़ा सा हम लोग पहले एडजस्ट कर लेते हैं। हाँ, अब आगे बढ़ते हैं अपने 36 नंबर से। हिंदी गद्य का सर्वप्रथम युग किसे माना जाता है? तो हिंदी गद्य का जो पहला युग होता है वो किसे माना जाता है? 36 नंबर में विकल्प ए भारतेंदु युग बिल्कुल सही है। आगे आपको एक मुहावरा लिखा गया है, इसको आपको पूरा करना है। एक करेला, इसके आगे क्या आएगा यही आपको बताना है। एक करेला दूजा नीम चढ़ा, ये पूरा मुहावरा होता है। विकल्प डी आपका सही रहेगा। सदैव ये जो शब्द है इसमें कौन सी संधि है? तो सदैव में विकल्प सी वृद्धि संधि होती है। आगे बढ़ते हैं अपने उनतालीस नंबर के प्रश्न पर। मैंने अपना हस्ताक्षर कर दिया, ये हमारा जो वाक्य लिखा है ये गलत लिखा गया है। मैंने अपना हस्ताक्षर कर दिया, इसको आपको सही बनाना है। तो इन चार विकल्पों में इसका सही वाक्य कौन सा होगा? विकल्पों को फटाफट देख लीजिए, उसके बाद इसका सही आंसर बताइए। यहाँ पर आपका विकल्प डी मैंने हस्ताक्षर कर दिए बिल्कुल सही रहेगा। 40 नंबर पे बढ़ते हैं। विलोम शब्द के अनुचित जोड़ों को जोड़े को पहचानिए। तो ये विलोम शब्द लिखे गए हैं, इन इनमें से जो अनुचित है यानी कि जो गलत है वो आपको बताना है। तो इसके लिए आपका कौन सा सही रहेगा? विकल्प सी बिल्कुल सही रहेगा। तो आगे हमारे जो 41 नंबर के प्रश्न हैं ये अंग्रेजी के प्रश्न हैं। यदि आपने अंग्रेजी कुछ भी नहीं पढ़ा है तो इन पांच प्रश्नों को स्किप करके आगे बढ़ जाइए। अगर आपने थोड़ा बहुत भी अंग्रेजी पढ़ा है तो इन प्रश्नों को आप देख लीजिए।
यहाँ पर एक लंबा चौड़ा सा पैराग्राफ दिया गया है, इस पैराग्राफ को ध्यान से पढ़ना है और ध्यान से पढ़ने के बाद आपको क्या करना है, एक प्रश्न का आंसर देना है। तो चलिए फटाफट हम लोग अंग्रेजी के प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं। ये पैराग्राफ आपको कहाँ से मिलेगा, आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा, टेलीग्राम चैनल में जाकर पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा और आराम से बैठकर पैराग्राफ को पढ़िएगा। इकतालीस नंबर का जो हमारा अंग्रेजी का प्रश्न है, what sets Hima apart from other athletes, इसका जो आंसर होगा वो आपका विकल्प ए हर कॉन्फिडेंस बिल्कुल सही रहेगा। अब आपकी आ, किसके ग्रामर के क्वेश्चन स्टार्ट होंगे, तो चलिए ग्रामर को ध्यान से देखिए। Find out the grammatical correct sentence, ये चार जो आपके सेंटेंस लिखे गए हैं इसमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है। वीडियो को पॉज करके जितना भी आपने अंग्रेजी ग्रामर में पढ़ा है सारा नियम कानून यहाँ पर लगा लीजिएगा। हम लोग यहाँ पर सिर्फ आंसर बता रहे हैं। आपका दूसरा जो विकल्प है it is your who are responsible for the downfall, आपका दूसरा विकल्प सही रहेगा। तैंतालीस नंबर पर चलते हैं। The weather outside was extremely pleasant and hence we decide to, इसके आगे कौन सा सेंटेंस आएगा इन चार विकल्पों में से, ये आपको 43 नंबर में बताना है। तो वीडियो पॉज करके अपना पूरा दिमाग इसमें लगाइएगा, फिर अपना हिसाब अपने हिसाब से इसका आंसर बताने की कोशिश करिएगा। हम चलिए इसका आंसर बता देते हैं। विकल्प C decide to enjoy a morning ride on the open, ये बिल्कुल सही रहेगा। आगे चौवालीस नंबर में आपको एक प्रश्न डायरेक्ट इनडायरेक्ट से मिलेगा, तो ये आपको डायरेक्ट सेंटेंस दिया गया है, she said to her brother do not buy mangoes, इसको आपको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करना है और इनडायरेक्ट ये आधा सेंटेंस दे दिया गया है। शी आस्क्ड हर ब्रदर, इसके बाद क्या आएगा यही आपको बताना है। तो चौवालीस नंबर में विकल्प B not to buy mangoes बिल्कुल सही रहेगा। पैंतालीस नंबर का जो प्रश्न होगा वो एक्टिव पैसिव से संबंधित प्रश्न होगा। एक्टिव में एक वाक्य लिखा होगा do not insult your elders, इसको आपको पैसिव में कन्वर्ट करना है। तो जो पैंतालीस नंबर का आंसर होगा वो विकल्प सी होगा, let your elders not be insulted by you. तो अंग्रेजी के प्रश्न को करने से पहले क्या करिएगा, वीडियो को पॉज करके अपने हिसाब से इसका आंसर निकालिएगा, उसके बाद जो हम सोल्यूशन बता रहे हैं उसको देखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। छियालीस नंबर में आपके रीजनिंग के प्रश्न हैं। रीजनिंग के प्रश्नों को हम लोग यहाँ पर सॉल्व नहीं करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने पचास नंबर के, पचास के बाद फिफ्टी वन, इक्यावन नंबर के प्रश्न पर। एक मिनट का समय दीजिए, इसको हम लोग एडजस्ट कर लेते हैं पहले। हाँ, भारत का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो इक्यावन नंबर में आपका विकल्प डी मणिपुर बिल्कुल सही रहेगा। 52 नंबर में विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है?
तो विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। 53 नंबर पर ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क की स्थापना कब की गई थी? तो ग्लोबल फुटप्रिंट नेटवर्क की स्थापना विकल्प सी 2003 में किया गया था। भद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो 54 नंबर का जो प्रश्न है उसका जो हमारा आंसर होगा वो आपका विकल्प सी कर्नाटक होगा। आगे बढ़ते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? सबको पता है हैग, जो कि स्विट्जरलैंड में है, वहाँ पर आपका अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अबू धाबी किस की राजधानी है? तो अबू धाबी किसकी राजधानी है ये आपको बताना है। राजधानियां तो आप लोगों ने पढ़ा ही होगा। इसका विकल्प पहला वाला विकल्प यूएई यानी कि यूनाइटेड अरब अमीरात बिल्कुल सही रहेगा। प्रिंट यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ आया है, लेकिन आप लोग इसको समझ लीजिएगा। उत्तर प्रदेश में कुल कितने लोकसभा संसदीय क्षेत्र हैं? तो टोटल उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा क्षेत्र हैं, विकल्प सी सही रहेगा। 58 नंबर पे पंचमहल किस में स्थित है? तो पंचमहल किस महल में स्थित है या कहाँ पर है, यही आपको बताना है। तो 58 नंबर का जो हमारा आंसर होगा वो विकल्प सी फतेहपुर सीकरी हमारा सही आंसर रहेगा। 59 नंबर में निम्न में से कौन सा देश जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते 2015 से 4 नवंबर 2020 को औपचारिक रूप से अलग हो गया है? तो जलवायु परिवर्तन से कौन सा देश अपने आप को अलग कर लिया है? विकल्प ए अमेरिका यहाँ पर हमारा बिल्कुल सही रहेगा। 59 नंबर से आपके करंट अफेयर्स के प्रश्न स्टार्ट हो चुके हैं। हाँ, यहाँ पर एक चीज़ और आपको बताना बहुत ज़्यादा ज़्यादा आवश्यक है कि यहाँ पर हम लोग करंट अफेयर्स तो लगा ही रहे हैं, इसके अलावा करंट अफेयर्स के लगभग 50 छोटे-छोटे तो आपके 5 मिनट से लेके 4 मिनट से लेके 5 मिनट तक की वीडियो हम लोग बना रहे हैं और टोटल 50 वीडियो बनाएंगे आपके एग्ज़ाम यानी 24 तारीख तक। तो आप इस वीडियो को भी देखते रहिए क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स कराया जा रहा है। एक वीडियो लेक्चर में हम लोग 10 प्रश्न कराते हैं। इस प्रकार अगर आप 50 वीडियो सॉल्व करेंगे तो टोटल आपके 500 प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे। वो 500 प्रश्न आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 60 नंबर पर वातायन अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मान किसे दिया गया है? वातायन अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मान किसे दिया गया है? 60 नंबर का विकल्प बी रमेश पोखरियाल निशंक बिल्कुल सही है। आगे बढ़ते हैं। 61 नंबर का प्रश्न थोड़ा सा बड़ा प्रश्न है, इसको हम लोग सॉल्व नहीं करते हैं। आपको बताया गया है कि आप अपनी परीक्षा के लिए सिर्फ वन लाइनर करंट अफेयर्स ही पढ़िए। इस प्रकार के जो पीसीएस के एग्जाम में करंट अफेयर्स आते हैं उसको पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। 62 नंबर पर चलते हैं। यूनेस्को के सहयोग से दिए जाने वाले वैश्विक शिक्षक पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है?
तो 62 नंबर में रणजीत सिंह डिसाले बिल्कुल सही आंसर है। 63 नंबर पर चलते हैं। विश्व बैंक ने कारोबारी सुगमता की संशोधित रैंकिंग रिपोर्ट हाल ही में जारी किया गया है। इस रिपोर्ट में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो कारोबारी सुगमता में भारत की कौन सी रैंकिंग है? 63 नंबर में आपका विकल्प तीसरा, 63 नंबर का जो ऑप्शन है वो हमारा सी है और उसमें भी 63वां स्थान है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं चौंसठ नंबर पर। किस संगठन ने भारत में विश्व की पहली क्वांटम कंप्यूटर कंप्यूटरीकृत एप्लीकेशन लैब स्थापित करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के साथ भागीदारी किया है? ये जनवरी 2021 की घटना है। इसका आपका विकल्प डी अमेजन बिल्कुल सही रहेगा। पैंसठ नंबर पर चलते हैं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। 2021 वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम की वार्षिक बैठक में के इक्यानवे संस्करण द दावोस एजेंडा 2021 की क्या थीम थी? तो द दावोस एजेंडा 2021 का थीम क्या थी? विकल्प D a crucial year to rebuild trust, विकल्प डी यहाँ पर सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं अपने छाछठ नंबर के प्रश्न पर। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल द्वारा जारी भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक सीपीआई में भारत की क्या रैंकिंग है? तो भ्रष्टाचार में भारत की जो रैंकिंग है वो है कितना? 86, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही रहेगा। आगे बढ़ते हैं, भारत का पहला डिजिटल विश्वविद्यालय कहाँ पर लॉन्च किया गया है? तो भारत का जो पहला डिजिटल विश्वविद्यालय है वो केरल में बनाया जा रहा है। विकल्प डी आपका सही रहेगा। 68 नंबर पर चलते हैं, वित्त वर्ष 2021-22 के लिए कुल कितनी राशि के बजट की पेशकश किया गया है? यानी कि ये बजट वाला प्रश्न है, टोटल भारत का कितना बजट पेश किया गया है? तो इसके लिए विकल्प ए बिल्कुल सही रहेगा, चौंतीस लाख तिरासी हज़ार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए का बजट प्रस्तुत किया गया है। 69 नंबर पर चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र पूंजी विकास कोष ने निम्न में से किस भारतीय को अपना कार्यकारी सचिव नियुक्त किया है? तो कार्यकारी सचिव किसे बनाया गया है? 69 नंबर में आपका विकल्प डी प्रीति सिन्हा आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा। हम लोग आगे बढ़ते हैं अपने 70 नंबर के प्रश्न पर। एक मिनट का समय दीजिए, कभी-कभी ये चीज़ें गड़बड़ हो जाती हैं। फरवरी 2021 में अरब सागर में द्विपक्षीय सैन्य अभ्यास पैसेक्स में किस देश की नौसेना ने भारतीय नौसेना के साथ भाग लिया था? तो पैसेक्स जो युद्ध अभ्यास था उसमें किसने भाग लिया था? उसमें भारत और इंडोनेशिया। विकल्प बी आपका बिल्कुल सही रहेगा। आगे के जो आपके पांच प्रश्न हैं वो हिंदी गद्यांश से संबंधित प्रश्न हैं, तो ये हिंदी गद्यांश आप लोग आराम से पढ़ लीजिएगा और पढ़ने के बाद इन पांच प्रश्नों का आंसर दे सकते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। उसके बाद दूसरा भी आपको हिंदी गद्यांश से संबंधित प्रश्न है, इसको भी पढ़कर आप इन सभी प्रश्नों का आंसर दे सकते हैं। ठीक है, और ये आपको पढ़ने कहाँ मिलेगा, आप टेलीग्राम चैनल में जाइएगा, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा और आराम से बैठकर इन सारे प्रश्नों को पढ़िएगा और इसका आंसर जो है, इसको आंसर शीट के साथ इसका पीडीएफ दिया गया है, तो उस आंसर शीट के साथ आप अपने को चेकआउट कर लीजिएगा। अब आगे के जो हमारे प्रश्न हैं वो तालिका और ग्राफ के प्रश्न हैं। अब तालिका और ग्राफ के बारे में एक चीज़ आपको बताना चाहेंगे कि हम लोग ग्राफ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे थे, उसके अलावा हम लोगों ने एक दो प्रैक्टिस सेट गणित के भी सॉल्व किए हैं, लेकिन जो ग्राफ का प्रैक्टिस सेट हम लोग कराते हैं उसमें कोई व्यूज़ नहीं आता है। जो गणित का प्रैक्टिस सेट कराते हैं उसमें कोई व्यूज़ नहीं आता है। ग्राफ का प्रैक्टिस सेट बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन जब व्यूज़ नहीं आते हैं तो एक निराशा होती है। तो इसलिए हम लोग UPSSSC के लिए ग्राफ के प्रैक्टिस सेट सॉल्व नहीं कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ अपने सामान्य ज्ञान का और करंट अफेयर्स का ही प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर रहे हैं। इसके अलावा यदि आपको कोई सुझाव देना हो, इस वीडियो लेक्चर के बारे में कुछ बताना हो, कुछ समझाना हो और कुछ कहना हो, तो इन सारी चीज़ों को आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी प्रैक्टिस सेट में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।